जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, इस बार वैशाख अमावस्या की तारीख को लेकर काफ़ी कन्फ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। कुछ लोग वैशाख अमावस्या 7 मई को बता रहे हैं, वहीं कुछ लोग वैशाख अमावस्या 8 मई को मनाने की बात कर रहे हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको वैशाख अमावस्या की सही तारीख क्या है इसकी सही जानकारी दूंगी कि वैशाख अमावस्या 7 मई को मनाई जाएगी या फिर 8 मई को। स्नान दान आपको किस दिन करना है और पितरों का पूजन या तर्पण किस दिन करना उचित होगा। साथ ही आपको स्नान दान करने का शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी और इसके अलावा पितृ पूजा का समय क्या रहेगा वो भी बताऊंगी और राहु काल का समय इस दिन क्या है इसकी भी जानकारी दूंगी। साथ ही वैशाख अमावस्या की पूजा विधि क्या है और इस दिन ऐसी कौन सी एक गलती है जो सुहागिन महिलाओं को नहीं करनी चाहिए, ये भी बताऊंगी। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन पितरों को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय हैं जो आपको ज़रूर करने चाहिए ताकि आपको पितरों का आशीर्वाद प्राप्त हो सके। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में वैशाख महीने में पड़ने वाली अमावस्या का बहुत अधिक महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु जी की पूजा का विधान है। आपको बता दें कि अमावस्या पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए उचित मानी जाती है। इस दिन ज़रूरतमंद को दान करना बेहद ही शुभ होता है। मान्यता है कि इस दिन गंगा नदी में स्नान करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है, साथ ही मोक्ष भी मिलता है। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन श्रीमद् भगवत कथा के श्रवण से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। इसके अलावा इस दिन पीपल की पेड़ की पूजा का भी विधान है, क्योंकि पीपल के पेड़ में त्रिदेवों का वास माना गया है। इस दिन पीपल का वृक्ष लगाना भी बहुत मंगलकारी होता है। दोस्तों, मान्यताओं के अनुसार अमावस्या के दिन पितर धरती पर आते हैं और उन्हें उम्मीद होती है कि उनके वंश के लोग उन्हें तर्पण, पिंडदान, श्राद्ध, दान आदि से तृप्त करेंगे। जिन लोगों के पितर तृप्त नहीं होते हैं उन्हें पितृदोष लगता है। इसी वजह से अमावस्या को सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर पितरों के निमित्त तर्पण जरूर करना चाहिए। उनके लिए कुछ न कुछ दान अवश्य करें ताकि आपके पितर तृप्त हो सकें, खुश हो सकें और आपके परिवार को तरक्की का आशीर्वाद दें। तो चलिए जान लेते हैं कि इस साल वैशाख अमावस्या कब पड़ेगी। दोस्तों, इस बार अमावस्या तिथि की शुरुआत 7 मई 2024 की सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर होगी।
और अमावस्या तिथि की समाप्ति 8 मई 2024 की सुबह आठ बजकर इक्यावन मिनट पर होगी। तो इस हिसाब से पितृ संबंधित कार्यों के लिए दर्श अमावस्या 7 मई 2024 दिन मंगलवार को मनाई जाएगी, क्योंकि पितृ पूजा के लिए दोपहर के समय की अमावस्या तिथि ली जाती है। वहीं 8 तारीख को उदया तिथि में अमावस्या पड़ेगी, इसीलिए स्नान दान की अमावस्या 8 मई 2024 दिन बुधवार को मनाई जाएगी। 8 मई को देव कर्म के काम किए जाएंगे। और बात करें पितरों की पूजा के समय की, तो पितरों के लिए पूजा का समय 7 मई 2024 की दोपहर को 12 बजे से लेकर 2:30 बजे तक रहेगा। और शनि पूजा का समय 7 मई 2024 की शाम को पाँच बजकर बीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर एक मिनट तक रहेगा। दोस्तों, वैशाख अमावस्या का स्नान 8 मई को होगा। वैसे अमावस्या का स्नान ब्रह्म मुहूर्त में करना श्रेष्ठ माना जाता है और 8 मई को ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर दस मिनट से लेकर सुबह चार बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इसके बाद स्नान दान का समय 8 मई को सुबह पाँच बजकर बारह मिनट से लेकर सुबह छः बजकर दो मिनट तक भी रहेगा। और 8 मई को राहु काल का समय दोपहर बारह बजकर अठारह मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस बार वैशाख अमावस्या के दिन यानी 8 मई को सर्वार्थ सिद्धि योग, सौभाग्य योग और शोभन योग जैसे शुभ संयोग भी बन रहे हैं। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना चाहिए और देवी देवताओं का ध्यान करते हुए किसी पवित्र नदी में स्नान करना चाहिए, या फिर आप घर पर हैं तो घर पर ही नहाने वाले पानी में थोड़ा गंगा जल मिलाकर स्नान करें। इसके बाद सूर्य देव को जल अर्पित करें, फिर पितृ तर्पण करें। आप अपने पितरों के लिए तर्पण जल, सफ़ेद फूल, काले तिल व कुसा आदि से करें। इसके अलावा पितरों की आत्मा की शांति के लिए हो सके तो आप इस दिन व्रत करें और मंत्रों का जाप करें। इसके बाद आप किसी गरीब या ज़रूरतमंद को या ब्राह्मण को ज़रूरत की वस्तुओं का दान भी अवश्य करें। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन पीपल के पेड़ की पूजा का विधान है। आप इस दिन सुबह पीपल के पेड़ को जल अर्पित करें और शाम के समय सरसों के तेल का दीपक जलाएं और इस दिन पीपल के पेड़ की परिक्रमा करके विधिवत पूजा करें। इसके अलावा वैशाख अमावस्या के दिन शनि पूजा भी विशेष लाभकारी होती है। यदि आप शनि दोष से पीड़ित हैं तो आप इस दिन शनि पूजा भी अवश्य करें। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन जल का दान करना चाहिए। इस दिन जल से भरा हुआ घड़ा दान करना बेहद ही शुभ होता है।
आप पानी की व्यवस्था करें, पशु पक्षियों के लिए दाना की व्यवस्था करें। इसके अलावा वैशाख अमावस्या के दिन गंगा स्नान कर सत्तू दान करने का भी विधान है। इस दिन सत्तू का दान और सत्तू खाना बहुत ही शुभकारी माना गया है, इसीलिए इसे सतवाही अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, अब जानते हैं कि सुहागिन महिलाओं को इस दिन कौन सी गलती नहीं करनी है। दोस्तों, सुहागिन महिलाओं को वैशाख अमावस्या के दिन गलती से भी अपने बाल नहीं धोने हैं। अमावस्या के दिन बाल धोने से सुहाग की क्षति हो जाती है, तो आप ये गलती ना करें। इसके अलावा अमावस्या के दिन विवाह, सगाई, मुंडन और गृह प्रवेश जैसे मांगलिक कार्य भी नहीं किए जाते हैं। आपको बता दूं कि अमावस्या वाले दिन तुलसी तोड़ना या तुलसी के पेड़ में जल भी नहीं चढ़ाना चाहिए। अमावस्या के दिन आप किसी दूसरे के घर से आया हुआ भोजन भी ना करें। अमावस्या के दिन आपको मांस मदिरा के सेवन से भी दूर रहना चाहिए। चलिए अब जानते हैं कि पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए आपको वैशाख अमावस्या के दिन क्या-क्या उपाय करने हैं। दोस्तों, वैशाख अमावस्या के दिन पितृदोष से मुक्ति पाने के लिए आप पीपल के पेड़ के नीचे तिल के तेल का दीपक जलाएं। इसके बाद पीपल के पेड़ की ग्यारह बार परिक्रमा करें। साथ ही आप घर की दक्षिण दिशा की ओर आपको एक मुट्ठी तिल सरसों के तेल में डालकर रखना है। वास्तुशास्त्र के अनुसार दक्षिण दिशा पितरों की दिशा मानी गई है। अगर आप अपने घर में इन उपायों को करते हैं तो पितर आपके प्रसन्न होते हैं और आपको आशीर्वाद देते हैं। मान्यता है कि वैशाख अमावस्या के दिन पितृ स्तोत्र और श्रीमद् भगवत कथा का पाठ करना या सुनना बहुत ही शुभ होता है। इससे भी पितृदोष से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, कहा जाता है कि वैशाख अमावस्या के दिन गाय, कौवा, कुत्ता, पक्षी आदि जीवों को भोजन, पानी की व्यवस्था जरूर करनी चाहिए। ऐसा करने से उन्हें संतुष्टि मिलती है, जिससे आपके पितर प्रसन्न होते हैं। इस दिन इन जीवों को कुछ न कुछ जरूर खिलाएं, इससे आपके पूर्वजों की आत्मा को शांति मिलेगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।